अगर पसंद आती है तो प्लेस वीडियो को एक लाइक करने चैनल में पहली बार आए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आप सब को कैसे लगी है तो तभी थराफ होने के कारण में वीडियो नहीं डाल पा रहे हैं फोड़ी सी म और पिए रफल चैनल के एक अंगे और यहां पर सबसे पर हम तीन चैनल माना के एक दागा लेंगे और जो सब्से लास्ट वली चैनल है इस जगह पर डालते हैं हैं हमें 6 डबल साकर नहीं एक ही चैनल में से 6 डबल प्लस यानी 6 डबल करेंगे एक हो गई दो तेन चार पांच और ये छे प्रोटल हमने यहां पे शिक्स ड्रबल टू से कम्पीट कर लिया तू चेन लेंगे वन और ये टू खीक है इस सू चेनगुए कांट नहीं करेंगे पलटना है सेम इसी छेन पे डालेंगे टू ड्वल्टू से करेंगे में एछ में हमें टोटल कुशने बनाकर सब्म्राइब क्रेंग colabor है ऐं इस तरह से है one डौब करती हूं यहां पे हमारी 12 डौब कुरसे बनके यह complete हो गई है चेन लेंगे फिर से third round के लिए यहां पर two chain लिए two chain को हम count नहीं करेंगे same first वाली chain पर two double crochet करेंगे one और यह two ठीक है इस round में आपको two one two one इस तरह से करते वे जाना अब second वाली chain पर one double crochet बनाएंगे third roll chain पर two double crochet बनाएंगे one और यह two ठीक है फिर बनाएंगे one इसके next roll chain पर बनाएंगे two one और यह two ठीक है है पहली chain में आपको two double crochet बनाना है फिर एक double crochet फिर दूद करेंगे यहां पर थर्ड राउंड के लिए वान और यह टू चेन लेंगे फर्स्ट वाली चेन पर डालेंगे और टू डबल क्रोश है करेंगे ठीक है वन डबल क्रोश है और यह टू डबल क्रोश है सेकंड वाले पर वन डबल क्रोश है करेंगे थर्ड में भी वन डबल क्रोश है करेंगे यानि इस राउंड में आपको करना टू वान वान फिर से टू फिर वान वान फिर टू ठीक है यानि दो डबल क्रोश है फिर एक एक अलग चेन में एक डबल क्रोश करते हैं तो यहां पर मैं आपको हार साइज में कब बता दुगा को करना कम दाद दॉओं आपको मैं बता दूघे आपको तो एक टो Subs easy round प्रहें हों चारां चल रही है हमारी है चौथिं राउंड को कंपिट कर लेती हैίं पिरी काती होगी। यहां पर हमारी फोत राउंड इन एतलत है फित राउंड के लिए देख़ें क्या करें। हुर्स्ट वालीचेन प्रभावाव से डालें गे और दो डींवæलब कररेंगे। कि अगर इस के लिए बना रही है तो आपको यह फिप्त राउंड तक ही बनाने ही ठीक है इसके बाद अगला तीन राउंड जो बनाना है अगर इसमाल साइस के लिए तो वान टू करेंगे तीन डॉट को न करेंगे इस तरह से तो तो फिर रांड हम इसी तरह से को क्रेंगे one two double cross है फिर one double cross है फिर one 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 फिर two फिर one one फिर itu इस यह फिर तिन भार हम अलग-अलग chain पे एक एक डबल कोई से बनाएंगे फिर दू डबल कोई से बनाएंगे फिर एक एक करते वें तीन chain में अलग-अलग एक एक double crochet करेंगे, चाथी वाली chain पर दो double crochet करेंगे, इतना आपको small size के लिए करना है, यहाँ पर हमारी 5th round complete होगे, 1, 2, 3, 4, और यह 5 ठीक है, small size के लिए होगे, अब हम यहाँ पर M size के लिए बना रहे है, medium के लिए, तीस के लिए देखी क्या करेंगे, फर्स्ट वाली chain पर फिर से हम 2 double crochet बनाएंगे, यानि फर्स्ट में आपको 2 double crochet बनाना है, 1, और यह 2, हर बार आपको जो 2 chain ले रहे हैं, उसे आपको count नहीं करना है, ठीक है, अब अलग-अलग chain पर 4 double crochet बनाएंगे, 4 double crochet करना है, 1 double crochet, फिर next में 1 double crochet, फिर से next में 1 double crochet, फिर से next में 1 double crochet, 4 टाइम आपको 1 double crochet करना है, यहां पर 2 double crochet, फिर 1, 1, 1, 1, अब यहां पर 2 बनाएंगे, चलिए तो 5 राउंड को इसी तरह से complete करेंगे, ठीक है, 1 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet, 4 chain में हम एक इक double crochet करेंगे, 5 भी chain पर आपको 2 double crochet करना है, अब यहां पर देखें, यह round complete हो गई, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह M size के लिए है, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद 4 line हम plane बनाएंगे, ठीक है, फर्स्ट रोली chain पर 1 double crochet से बनाएंगे, हर एक chain पर 1, 1 double crochet से बनाती है, आपको round को complete करना, और इस तरह से आपको 4 line है, टोटल हमारे पास 9 line बनके आने चाहिए, यह हमारी 6 line है, और 4 line और हम बनाएंगे, ठीक है, 10 line आने चाहिए, तो इस तरह से करते हुए complete करते हैं, और इसके बाद अगर आपको L size में बनाना है, तो आपको क्या करना है, 7th round तक हम यहाँ पर बढ़ाएंगे, जैसे यहाँ पर हमने बढ़ाया, यहाँ पर जो हम निक्या होगा है, इधर से, बताते हैं आपको जैसे, ठीक है, L size के लिए बनाएंगे, तो एक round और आपको बनाना जैसे हैं, 6 round हम नहीं बनाएं, 7 round आपको बना लेना है, 2 double course से बनाएंगे, फस्ट में, इसके बाद 1, 2, 3, 4, 5 हम अलग-अलग chain पर 5 double course से इसके बाद 6 पर 2 double course से बनाएंगे, इस तरह से हर एक आपको जो भी size के लिए बनाना है, एक एक line आपको बढ़ाती वे जाना है, जैसे हमने यहाँ पर 5 बनाया है, medium के लिए हमने यहाँ यहाँ पर 6 बनाया, और उसके बाद L के लिए, यहाँ लार्ज के लिए आप यहाँ बनाएंगे, एम के लिए जो बनाएंगे, हम चार लाइने बनाएंगे ठीक है, और L के लिए जो बनाएंगे, हम वो 5 बनाएंगे, plane, ठीक है, यह ध्याल रखना आपको, और इसी तरह से करते हम यहाँ पर 4 लाइने complete करते हैं, फिर आगे आपको दिखाती है, यहाँ पर दे तर रहेगा और इधर नीचे अब यहां से हम इसे जाइंट कर लेंगे इरज़ागा पर इस तरह से स्लिप करते हम यहां पर इसे जाइंट कर लेंगे और एक चैन बनाते लिए धागे को कट कर लेंगे सब्सक्राइब कर लेंगे ऐसे लिए अब इस चेन से निकालेंगे और यहां एक चेन बनाते भी धागे को कट कर लेंगे कर लेंगे अब देखिए इस तरह समने से जॉइंट कर लिया ठीक है अब यहां से शुरुआत करेंगे बनाना इसको ऐसे रखेंगे इसे अंदर के और छुपा लेंगे धागे को अब इस जगा से हम शुरुआत करेंगे इसे बनाना का अभे यहां से यहां से प्लेण्फ है आपको चार लाइन बनानी जितनी भी यह अपको यहां पर दीख रहे हैं सभी में इन दबल को से यह बनाते हुए हम इस छोड से लेके इस छोड तक आएंगे ठीक है। आपको M के लिए 4 लाइन बनानी है, L के लिए 5 लाइन बनानी है, S के लिए आपको 3 लाइन बनानी है इस तरह से लेंगे मैं और इस जगह से स्टार्ट करेंगेские plane plane बनाना सबसर्ट पर्स्ट चेन पर डालेंगे हम चेन बनाएंगे एक और ये दो दो चेन हमगे स्कीप करेंगे इसी काउंट नहीं करना आपको ठीक है यहां यहां पर एक डबल क्रॉस यह बनाया इसके बाद हर एक चेन पर एक डबल क्रॉस है बनाती वे लायन को कम्लीट करेंगे हम दिस तरह से प्लेइन प्लेंन डबल गेंपर हम फोर लायन बनाएंगे यह वहां और फ्री और बणा यहीं तो तो कम्प्लीट करते हूं यहां से पूरा यहां तक इस जगह पे जहां हमने गाट लगाया इस गाट में भी एक हम दबल कुर से बनाएंगे ठीक है तो करती हो फिर आगे दिखाती है ऐसे वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी यहां पर देखें हमने ही 4 लाइन बनाके कम्प्रीट कर लिये हैं एक से एक व तीन और ये चाओ ठेक है चार लाइने कीạoलेक कर लेने के बाल इसके बाद हम यहां पर देखें यहां फे दोनों सीट से हम फंदे को घटाना शुरू करेंगे अब यहाँ पे दोनों साट से हम यहाँ पे डबल क्रोशया को घटाना शुरू करेंगे ठीक है यहाँ पे सबसे पहले एक और यह दो चेन ले लेते हैं इधर पलटेंगे पलटने के बाद देखें यह जो दो चेन है इस वाली डबल क्रोशया को हम काउंट नहीं करेंगे ठीक अब यहां से double crochet बनाते वे जाएंगे हम, last में फिर समया पे घटाना शुरू करेंगे इस तरह से करते वे जाएंगे, यहां तक आती हूँ, फिर दिखाते हैं कि इदर किस तरह से घटाना आपको अब यहां पे देखिए, आपको तीन double crochet last में होने चाहिए, ठीक है, एक दो और यह तीन, तो एक और दो को घटाएंगे, last राले को हम छोड़ देंगे, ठीक है, crochet पे धागा लिए हैं, इस जगह पे डालेंगे, ऐसे, इसके बाद यहां पे लेंगे, और यहां पे, एक दो ती चार फंदे हो जाएंगे, एक तो तीन, एक साथ निकालेंगे, इस तरह से, इसके बाद दो, ठीक है, अब इसे हम skip कर देंगे, इसे नहीं बनाना, अब एक और दो चेन लेंगे, अब इधार फिर से पलटेंगे, और फिर से घटाना है आपको, इस तरह से दोनों सैट से अब लेंगे, ठीक है, एक, दो, तीन, और ये चार, एक, दो, तीन, एक साथ निकालेंगे, ऐसे उसके बन करेंगे, ठीक है, फिर यहां से इसी तरह से करते हुए जाएंगे, लास्ट में, इसके बाद तीन यहां पर होने चाहिए, ठीक है, इसे छोड़ देंगे, क्योंकि अब देखें, लास्ट में किस तरह से घटाना, तो यहां पर आपके तीन डबल क्रोसे होने चाहिए, ठीक है, एक, दो, तीन, तो जो लास्ट वला इसे हम छोड़ देंगे, और इसे और इसे बंद करना, ठीक है, इस तरह से लिए हमने एक और इसके अरग और लेंगे, ठीक देखें, फिर एक और यह दो चेन ले लेंगे, ठीक है, पर दागा लेंगे, अब इसे और इसे घटाना है तो यहां पर लेंगे, इस जगह पर ऐसे लिए हम, इसके नेक्स्ट वाले पर ठीक है, तो एक, दो, तीन, चार पंदे होगे, तीन पंदे एक साथ बंद करेंगे, फिर इसे, इस तरह से करते हो जाएंगे, लास्ट में फिर आपको तीन यहां पर डवल कुर से होने चाहिए, इसे हम एक काउंट करेंगे, यह जो है, इसे हम एक काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, इसे और इसे बंद करेंगे, लास्ट वाले को छोड़ देंगे, समझ में आ आफ ने बनके complete हो गई है अब यहाँ पर side में सिंगल कोसे उसकी बाद हम यहाँ पर करेंगे front post double कोसे उसकी बाद आगे कि यह design बनेगी उसे शुरू करते हैं बनाना आब यहाँ पर देके जह चेन बने गए है कि आप यहां पे डालेंगे है यह जह पर करेंगे एक सिंगल क्रोश्य कि अपर को दॉघrica नियुदे के बीड़ में करेंगे एक सिंगल क्रोश्य के एक दोटाइब देखिए में कि जिएच सिंगल क्रोश। इसके बाद यहाँ पर करेंगे इसके बीच में कर लेंगे एक सिंगल क्रोस है यानि कि पूरी लाइन में आपको इंगल क्रोस है करते वे जाना है जहाँ गैप दिखरेंगे वहाँ भी एक सिंगल क्रोस है करेंगे जैसे यहाँ पर दिखरेंगे यहाल गयाप दिखरेंगे, यहाँ पे सिंगल क्रोशे करना है, इसके बाद यह जो चेन दिखरी है, चेन की वीच में जो खाली जगा है, यहाँ पे सिंगल क्रोशे करेंगे, यहाँ पे करेंगे, दबल क्रोशे की बीच में एक ही करना है, यहाँ पे कर लेंगे, इस तरह से हम पूरा राउंड बनाके complete करते हैं, यहां से शुरू करेंगे, यहां से शुरू करते हुए, इधर से घूमते हुए इधर आएंगे, फिर इहां से करते हुए इधर आएंगे, फिर इधर करेंगे, फिर इधर से करते हुए, एक दम total हम चार्टर अपसे single curl से करते हुए, यहां पूरे राउंड में हमारी सिंगल को से बनके कंप्लीट होगी है और यहां पर क्या करेंगे चैन वराइट यहां सलेप स्टिच करेंगे इस तरह से जाइंट कर लेंगे एक चैन लेने के वाद आप यहां पर हम क्या करेंगे देखें इस तरह से आगे साइट से को से डालेंगे और यहां पर हम सिंगल को से करेंगे ऐसे लिए इस जगा पर लेंगे देखें यह चैन वाली लाइन है इधर नहीं लेना है यह जो साइट साइड में दिखरी है यह यह वाली इस जगा पर डालना है आपको और सिंगल को से करना है य और यहां पर सिंगल क्रोशे करेंगे front post σ्छिंगल क्रोशें करें हो यहां पर इस जगा पर लेंगे इस तरह से और पूरी लाइन हम यहां पर सिंगल क्रोशें करते हुए हम कम्प्लीट कर लेंगे इस तरह से करते हुए सिंगल क्रोज से दीख रहे हैं पूरा यहां से सुरुआत करेंगे इस जगा से करते हुए हम इस तरह से घूमते हुए आएंगे िरांड करते हुए ऐर से यहां पर लेंगे फिर इदर से घूंते हुए धर आएंगए और जहां समय स्टार्ट किया इस जगह पर करते हैं देखें एक दो तिंग चार पांच छे साथ आठ नो दस ठीक है जो यारवी लाइन है यह वाली 11th round यहाँ पर लेंगे हम इस जगाप से स्टार्ट करेंगे हैं ठीक है इस से पहले हम यहाँ पर चेन बनाएंगे साइड की बैल्ट बनेगी यहां से लेके आपको नीचे से रो काउंट करना आपको यहां से देखेंगे एक दो तीन चार पांच ठीक है इतना दो तक आपको पीछे का पट्टी इस तरह से बनाना है यहां से पट्टी बनना सुरू होगी यहां से इस तरह से पट्टी नीचे स ठीके एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बारा, तीरा, चाओधा, पंदर, सोल, सत्र, अठार, उन्नीस, बीस, इकिस, बाईस, तेईस, चोबिस, पच्चीस, चबिस, सत्ताईस, अठाईस, उन्तीस, तीस, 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 बाईस, थेतिस, चाओधीस, और ये पैंधिस, चेन हमने बना दिया, ठीके, पैंधिस चेन बनाने के पर फिर से हाँ पर, ये जो रो है, ये वाली, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, आठ, नो, दस, ओर एक, ग्यारा, ठीके, इस जगहा पर, इ ख्रेंगे आइंगान Woo यह संगल ऑन तीन संगल ख्रेंग लिए एक लेंगे इधर परजाएंगे फैसे धागा लेंगे अब फेसल सबसे फरस्ट वाली जो टेंद थाजर है यह वाली हमारी हमारी ः थाम और इस प्र49 क यह वाली चेंग आ सबस्ट परक्राप्ञत डालेंगे औ एक डबल टोर से करेंगे, एक चेन लेंगे, नीचे से एक चेन इसकीप करेंगे, इसके नेक्स्ट वाली चेन पर डालेंगे, डबल टोर से करेंगे, एक चेन लेंगे, फिर से एक चेन नीचे से सकीप करना, उसके अगली वाली चेन पर डालेंगे, और एक डबल टोर से ईस रावंड को यहां थक कम्प्लीट करेंगे त्याले, प्पूरी राइंच बन गई यहां से यहां तक, ठीक है यहां पर आप चेन बनाएंगे जब लास्क में आएंगे ता है आपको यहां पे 4 चेन बनाना है, एक दो और यह तीन तीन व्हों से लिए होगी और एक चीन हमारी यहाँ पर अफेस के लिए, ठीक है इनधर पलट जाएंगे पलटनी के बाद यह इस तरह से पलटेंगे और फिर यहां पर दागा लेंगे जहां पर डबल को से बनाएंगे फिर एक चेन लेंगे फिर उसके अभी वाली जो डबल को से यहां पर डालेंगे और डबल को से बनाएंगे एक चेन लेंगे डबल को से बनाएंगे फिर से एक चेन लेंगे डबल को से बनाएंगे अब इस तरह से कर दूब ईनके के चेन लेंगे ठीक है ? एक ये जो चेन है ? इसद छोड़ देंगे एक ये इकली वाली चेन सींगल क्रोल सक प्सक शार को साथ इस तरह से जाइंट करेंगे यहां पर chain नहीं लेना है भी यहां लिया ठीक है इसके बगल वाली चेंज जो है देखें यह इसमें तो हमने बनाया है इसे छोड़ देंगे इसके एकली वाली chain पर मियां पर single crochet joint करेंगे एक दो और यह 3 एक chain लेंगे इधर पलट जाएंगे पलटने के बद देखें पर दागा लिए सबसे पारला जो double crochet करेंगे इसके उपर फिर से हम double crochet करेंगे पिर जब last में आ जाएंगे आपको चार चैन देना है ठीक है चार चैन लेते वे फिर पलटने यहां त्रकाते हैं फिर आपको दिखाते हुआ यहां तक देखें हमने बना दिया ठीक है एक चैन लेंगे दूसे पर दागा लेंगे अब इस चैन को इसकीप करेंगे ठीक है जहां समझे बनाए इसकी बाद जो चैन आईगी से इसकी कर देंगे इसके अगली वाली पर हम कि यहां पर ukर लेंगे कि इसके बाद यहां पर ृषऊ और यह दूसरा पलटने के वाद धागा लेंगे जहां समय इसकी दाग कमर बनाए बेखे दागा फाद यह का यह यह ओले ठीक है इसके उपर बनाएंगे हैं फिर एक चेंड लेंगे और यहां को फिर एक चेंड लेंगे इस तरह से करते हुए इस राउंड को यहां तक कम्पीट करेंगे फिर लास्ट में आएंगे चार चेंड लेंगे फिर यहां तक आएंगे अब इसी तरह से करते हु इस जगह से साथ वी लाइन तक आप इससे बना लेंगे इसको लगाएंगे चाहे तो आप यहाँ यहां पर क्या कर सकती है हैं है बनाते हुए आप इहां यह इसे लगा सकती हैं बाद मैं यहां पर डोरी इस सइड 메ं लास्ट में फिस्ट में ऑफ लइस फर्स्ट में और लास्ट में इसमें देखादए न्इमिंगे अग्था 1 2 1 2 1 print मोसे तरह सकती है यह तो पूरा बना लिती हूं इसे जो मेरे पार पास डॉल हो इसको पहनाक के मैं आपको इसमें दिखा दल हूं कि तेलन के toe काले के दिख到底 यह दिखेंस थीचे के हilyn तो देpopular बनने के बाद कुछ इस तरह से है की ठीक है तो मैंने यहां पे डोरी बनाए जहां से वने पढ़étais बनाना 맛있 लंसा बनाना है औरुर से बनाने के बाद दूसरे वाले में डबल से बनाने के बार दूचे बीच से फिर से यहां पे फंदाली बनाना और lepants के साइड लुक्त से बीर में गले मेन बीचा आप आप यहाँ से लंबा कु मेरा करकि यहां बीचे ला main से बहुत कम उन में बनके रेडी हो जाती है तो मैं उन भी बता दूंगी कि कितनी ग्राम इसमें उन लगी है ठीक है अगर आज की वीडियो आप सबको पसंद आती तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दें चैनल में पहली आए चैनल को सिस्क्राइब दी कर लें तो मिलते ही कुछ न्यू वीडियो के साथ थेंक यू